अपने नाना को पेट्रोल डाल कर जिंदा जला देने का मामला सामने आया है गंबीर हालत में नाना को इलाज के लिए जीला अस्पताल में भरती करवाया गया है पुलिस आरोपी के विरुद कारेवाही में जुट गई है शाहबाद कोतवाली शेतर के ग्राम कचुरा निवासि सुनील का अपने दामाज जीतू और नाती एंथोनी से भूमी को लेकर विवाद चल रहा था इसी विवाद के चलते आये दिल लडाई जगडा भी हुआ करता था जिसके चलते परिवार में कलह होता रहता था किसी बात को लेकर इन लोगों ने सुनील के साथ गाली गलोच और मारपीच भी की विवाद में ही तैश में आकर एंथोनी ने अपने नाना के उपर मोटर साइकल से पेट्रोन निकाल कर डाल दिया और आग लगा दी आनन फानन में सो नंबर पुलिस को सूचना दी गई सूचना पाकर मोके पर पहुची पुलिस में घायल को सियाच सी में भरती करवाया सुनील को चिंता जनक हालत में हरदोई रैफर किया गया है घाय सुनील ने अन्थोनी जीतू कमलेश आदी पर जलाने का आरोप लगाया है एसपी आलोग प्रियदर्शी का कहना है कि मामले में कारेवाही की जा रही है किसलिए डाला गया क्या कारण रहा है कि अन्थोनी कौन है ये आपके कौन है ये मुझे नहीं वालूँ और सुनी में टून फ्रायर जैसे वहां पर लोग महजोद थे वही बता रहे है कि हमारे हाँ स्यसी सहाबाद में 108 एंब्लोंस को जारा एक वेक्ति आया जो जरी वास्ता में इसका नाम सुनीर उप रही से और ये कचूरा गाउं का रहने वाला है इसका प्राफिन पुप्चार देने के बाद इसे जिला इस्पताल के लिए जिला सुदा हर्दोई लिए रिफर कर दिया गया है ये ग्राम कचूरा से जानकारी प्राप्त हुई है जानकारी को वेरिफाई कराया जारा है आरोप यह है कि एक नाधी नाना के उपर कुछ डाला है जिसके वैसे वो अभी जिला सुदाल में आये हैं पुरे प्रकण की जाच कराई जारी है अभी पुलिस को कोई फॉर्मल श पुछ गाराना के लिए यह ब्यास यरी अदर आट चाहिट पर कुलिक जाल को वेडें आर आट जिए जे यह दे लोड़िक वाहिन रचेल अट पाने के लिए बेल इकन को क्लीक कर हमारी चानल को लाइप, शेर अट सुब्स्क्राइब करें हैंने वाद